नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, आप सभी ने देखा होगा कल cm साहब का एक बयान आया था कि जिन बच्चों ने सीईटी में 35 नंबर ही लिए, लिए हैं, यानी कि जो, जो बच्चे सीईटी में सिर्फ 35 नंबर ले पाए हैं तो वो अगले एग्ज़ाम में 70-80 नहीं ले सकता। तो कुछ ऐसा बयान था उनका। तो सबसे पहले तो मैं आपकी राय जानना चाहूँगा, सभी साथी कमेंट करके ज़रूर बताएंगे क्या सीईटी में जिसके 35 नंबर आए हैं तो वो 80 नंबर ले सकता है या नहीं, और इसका बिल्कुल सही और अच्छा जवाब क्या है। यदि आप कंप्लीट जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। और यदि 4 गुना ही बुलाया जाएगा और सीईटी को क्वालिफाई नहीं किया जाएगा तो एक नुकसान हो सकता है, वो कौन सा हो सकता है वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जितने भी साथी इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पे मिल सके। और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि ये बात ऊपर तक पहुंच सके। तो दोस्तों, आप सभी को बताना चाहूँगा, कल cm साहब ने यह बयान जब दिया था <clears throat> जब कुछ बच्चों ने cet qualify की मांग की कि क्वालिफाई किया जाए, तो उन्होंने ये बात बोली कि जिन बच्चों के 35 नंबर है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा 40 या 42 दूसरे एग्ज़ाम में ले सकता है, जिसके 50-55 है तो वो 60-62 ले सकता है। लेकिन उन्होंने कहा कि जो 35-40 वाला बच्चा है वो 70-80 वाले से फाइट नहीं कर सकता। तो उसके जवाब में मैं अपनी राय बताना चाहूँगा कि सबसे पहली बात तो ये कि hssc का अब तक कभी भी कोई फिक्स सिलेबस नहीं था, किसी को सिलेबस का पता नहीं होता, जब पेपर देने जाते हैं तब पता चलता है कि क्या आ गया है। तो ज़्यादातर बच्चों के साथ क्या होता है कि तैयारी तो किसी और चीज़ की, जैसे सीईटी में क्या था, ज़्यादातर बच्चों ने जीके की बहुत अच्छे से तैयारी कर रखी थी, लेकिन वहाँ पे मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, हिंदी ये सब चीज़ें आ गई, तो इस टाइप से धोखाधड़ी हो जाती है। तो एक तो सबसे कम स्कोर रहने का सबसे बड़ा कारण ये रहा है कि सिलेबस पता नहीं होता, इस वजह से स्कोर है वो अप डाउन हो जाता है। दूसरी चीज़ क्या है, एग्ज़ाम है वो सही समय पे नहीं लिए जाते, यानी कि सीईटी है उसके लिए 2 साल वेट करवा के ये एग्ज़ाम लिया गया। अब मेंस एग्ज़ाम के लिए भी पता नहीं 6 महीने बाद होगा, साल बाद होगा या कितने टाइम बाद होगा। तो इतने टाइम में जो कैंडिडेट 35 नंबर ले रखे हैं या 40 ले रखे हैं, 50 ले रखे हैं, वो अच्छे से तैयारी करता है तो मुश्किल से 4 से 5 महीने में आराम से जो है बच्चे हैं जो 70 पर तक आराम से पहुंच सकते हैं। तीसरी चीज़ सबसे मेन और बड़ी अच्छी चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, जो बच्चे स्पेशल क्वालिफाई, क्वालिफिकेशन लेके बैठे हैं, जैसे मान लो टेक्निकल डिप्लोमा है, फायर ऑपरेटर है या मेडिकल से रिलेटेड है, यानी कि, अ, वी एल डी वगैरह जो भी है अलग से जिसकी क्वालिफिकेशन है, तो वो क्या करते हैं, जैसे I T I वाले बच्चे हैं तो वो क्या करते हैं, मैथ, रीजनिंग, जीके ये सब चीज़ें इतनी नहीं पढ़ते, उनको इतनी नॉलेज भी नहीं होती, उनको अपने फील्ड से रिलेटेड ज़्यादा नॉलेज होती है। तो वो क्या कर सकते हैं, वो इसको ज़्यादा से ज़्यादा क्वालिफाई कर सकते हैं। और वो अगर 40-50 नंबर लेके क्वालिफाई कर गए तो अपने फील्ड में वो अपने जो है असली जो है उनके अंदर हुनर वो दिखा सकते हैं और नंबर अच्छे भी ले सकते हैं। तो ये 3 फैक्टर है जो मेरे माइंड में आ रहे थे।
तो आपको यदि ये सही लगे तो जब भी cm साहब आपके आसपास में कहीं आए तो उनको ये चीज़ें समझाने की कोशिश ज़रूर करें और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये बात ऊपर तक पहुंच सके, ज़्यादा से ज़्यादा साथियों तक पहुंच सके, पूरे हरियाणा में ये बात पहुंच सके, ताकि सब लोग यदि cm साहब को ये बात समझाएंगे तो हो सकता है उनके माइंड में ये चीज़ आ जाए। और यदि चार गुना कोई बुलाएंगे और इसको क्वालिफाई नहीं करेंगे तो इससे क्या नुकसान होने वाला है। हर एक कैंडिडेट ऐसा है जिन्होंने ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ और एक अलग से कोई ना कोई क्वालिफिकेशन ज़रूर कर रखी है, यानी कि कहने का मतलब चार से पाँच फॉर्म मतलब ग्रुप के फॉर्म आराम से हर एक कैंडिडेट भरेंगे। अब मान लो टॉपर है जो सबसे हाईएस्ट नंबर वाला, तो वो क्या होगा, सारे के सारे एग्ज़ाम देगा। मान लो किसी ने चार एग्ज़ाम दिए और चारों में वो सिलेक्ट हो गया, तो वो ज्वाइन तो कोई एक करेगा, यानी कि hssc उसको एक में ज्वाइनिंग देगी। तो यदि बुलाई चार गुना रखे हैं पेपर में तो बाकी तीन गुना है वो सीट खाली रह जाएगी और एक गुना से कम भी हो सकते हैं। तो बहुत सारी सीटें ऐसी होगी जो खाली रहने के चांसेस रहेंगे। तो मेरा मानना यह है कि cet को या तो क्वालिफाई किया जाए, नहीं तो सात से दस गुना ज़रूर बुलाया जाए। बाकी आपकी जो भी राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें ताकि ये बात ऊपर तक पहुंच सके। और यदि आपको ये बात सही लगे तो आपके आसपास में जब भी cm साहब आए तो उनको ये बात लिखकर ज्ञापन ज़रूर सौंपे। अपनी वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।